बेके बाद आप सभी का एक बाद फेसेल स्वागत है नमस्कार मैं आहूरतना और आप देख रहे हैं के किडी निव शाम के छे बच चुके और वक्तों चुका है मुद्दे की चर्चा का लोग सबत चुनाव में उत्व प्रदेश की नतीजों ने हर किसी को हैरान कर दिया है सबसे ज़ादा है आयोध्या की नतीजों ने जिहां आपको बता दे कि सबसे ज़ादा हैरान करने वाले नतीजे आयोध्या में ही देखने को मिले जहां बीजेपी की हार से हर कोई हैरान है 500 सालों के संगर्श के बाद राम मंदिर बन कर तयार हुआ और चार महीने पहले राम लला की प्रांट ततिष्टा की गई थी बावजूद इसके बीजेपी के हिंदितु की प्रयोक शाला आयोध्या में धाराशाई हो गई अखलेश आदर के दलिच चहरे ने बीजेपी के धुरंदर ठाकुर्ट चहरे को हरा का दिखा दिया कि आयोध्या पर कमंडल नहीं मंडल भारी है क्या ये जाती है समीकर्डो का चमतकार है या फिर लोगों को कम मुआवजे का विकास रास नहीं आया फैदाबाद सीट की हार ने दिल्ली से लेकर लखनओ तक और बीजेपी से लेकर संग परिवार तक सभी को सदमे में डाल दिया है देश ही नहीं दुनिया भर में अगर बीजेपी की किसी एक सीट के हाने की चर्चा इस वक सबसे जादा सुर्खियों में बनी है तो वो है आयोध्या वहीं आयोध्या जो बीजेपी के हिंदुत्र के विचार धारा के मूल में है जिस आयोध्या में 22 जन्वरी को नए राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के बाद देश भर में 2024 के चुनाव का आगास हुआ बीजेपी वही आयोध्या हार गई पिछले 40 सालों से जिस आयोध्या के राम मंदिर अंदोलन के बदावलत बीजेपी ने अपनी पूरी पार्टी खड़ी कर ली वो आयोध्या भाट्पा राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के कुछ महीनों के भीतर ही हार गई अभी हार के कारण तलाशे भी जा रहे है कोई इसे भाट्पा के OBC और दलीतों के छिटकने की हार बता रहा है तो कोई अखिलेश के सॉलिड जातिय समीकरण साधने को वज़ा मान रहा है कोई से बीजेपी के भीतर दिल्ली और लखनों के तनाव से जोड़ कर देख रहा है आयोधा की हार नहीं सिर्फ बीजेपी की ही नहीं है बलकि देश भर के भाजपा समर्थकों और हिंदुत्व वादी सोच के लोगों के लिए एक सदमे जैसा है यो तो फैजाबाद समाजवादी पार्टी के सबसे तग्रे समी करोड के स्टीटों में से एक है लेकिन इस बाद समीधान बदलने का जो मोहल रहा जो नेरेटिव पिछले कुछ दिनों में तयार हुआ उसकी प्रिष्ट भूमी में आयोध्या और उसके सांसर लालू सिंग सफाई देती रही और इस नेरेटिव का जवाब देती घूमती रही जो बीजेपी आयुद्धा के बल पर दोहजात चौवीस चुनाव का नेरेटिव गड़ रही थी इस आयुद्धा से निकली समीधान विरोधी आवाज ने उत्व प्रदेश में बीजेपी का पूरा खे ने प्रदानमंती जी आसर लडना चाहते थे मैं तो सोचता था फ़ादानमंती जी लड़े तो बोड अच्छा होगा वहां उनको भीजनता हरा है यह तो मामुली शीट नहीं है ने अजोध्धाकी सीट है और अजोध्धाकी शीट है ही भारत्यय जनता-पार्ति पूरी रा अच्छा होगा वहां उनको भी जनता हराएगी तो हो तो आए नहीं हिसाब किताब लगाया हमाम रिपोर्ड बगाया आए सुरक्षित सीथ नहीं है और विपक्ष का जो मीद्वार अधे साथ बड़ा जमीनी है अब लोग प्यता है और सब लोग समथ्थन करें हमारे प्रधा जैसा कि आपने सुना कि अवधेर प्रशाजी ने कहा कि अगर प्रधान मंत्री भी आएदर सीट से लड़ते तो वो हार जाते कि उन्होंने पहले ही गुड़ा भाग कर लिया था और जिस तरीके से अवधेर प्रशाजी रही है जनता के बीच में उसको कही ना कही प्रधान जून के नतीजे आगे हैं और अभी वक्त बीच चुका है दो तीन दिन बीच चुके हैं लेकिन आयोधा की हार किसी को भी हजम नहीं हो रही है फिर चाहे वह जनता हो या बीजेपी हो एंडिय की बात कर ले अभी एक तरीके का सदमा ही है जिससे वह उबर नहीं पा रहे है इसी मुद्दे को ले करके हमारे साथ बात चीत करने के लिए हमारे खास पैनलिस्ट हमारे साथ मौझूद है मैं उनका स्वागत करना चाहूंगी बीजेपी से राजीव मिश्रा जी का कॉंग्रेस से देवे नतिवारी जी सपासे जैनू लगतर जी और हमारे पॉलिटिकल अब चारों पैनलिस्ट का बहुत-बहुत स्वागत है शुरुवात मैं करना चाहूंगी राजीव जी से कि जिस तरीके की यह कयास लगाया जा रहे हैं और अब यह कहा जा रहा है कि पूरा का पूरा जो फोकस था वह राममंदिर को बनाने में लगा दिया गया तो जंता का जो फोकस था जंता को जो मुद्धा था उसे पूरी तरीके से दरकिनार कर दिया गया और यहीं वज़ा रही है कि आयुद्ध्या में इस तरीके की हार देखने को मिली है बीजेपी को राजीव जी हमारे कोई बहुत बड़ी भी पलता हुई है जरूर यहां हार हुई है और मुष्टिस को बिक्षा कर रहे हैं कहें ने कहीं दबतलतिया हुई होंगी तभी ऐसी सित्यों में कोई भी पार्टिया आपको पारती है रही बात मैं अगैर देखिव जी माफ करिए लेकिंट मैं यहां पर आपको रोखना चाहूंगी आपकी आवाज हम सकर ही से पहुच्छ नहीं पार यह राजीव जी आपकी आवास थोड़ी सी कट रहे हैं कुछ नेटवर्क इशू है आपकी तरफ से राजीव जी आपकी आवास प्र मैं के आपकी आवास अगा दसक्राइए नेटबर्क इशीव किस्फूशी थोड़ा सही पापी जवाब ले लेते हैं हमारे सबस्टमील जी भी है सुनील जी क्या प्रत्यूर्शक है कि जिस त Αंग मंदिर को करके पूरी राजनीती की गई पूरे चुना में राम मंदिल ही फोकस रहा है यह हमने भी देखा यह आपने भी देखा है सुनील जी कि अब इस अब इस पार से परूशी राम के मंदिल की कुछ इस अब ज़री साफ नहीं आ रहा है हमाई तरह से आप जी सुनील जी आपकी तरफ से भी कुछ नेटवर्क का इश्यू आपकी आवाज कट रही है है हलो जी सुनील जी बोलिए अब आवाज नहीं मेरी जी कि यूट कर दो दो जी सुनील जी हम सुन पा रहे हैं आपको जी सुनील जी हम आपको सुन पा रहे हैं आप जवाद दीजिए कि अयुद्या में भाजबा के हाड़े कई कारण हैं जी जब से मंदिर की प्रांप्रतिष्ठा शुरू हुई भाती जनता पार्टी से दे करके कुछ धर्माचारियों और जो वहां के संत हैं उनमें भी मद्धेत पैदा हुआ जिस तरह से प्रांप्रतिष्ठा की गई उससे कुछ लोगों ने कहा कि अभी तो तूरा मंदिर बना लुए भी अनिन उन्हां कि प्रांप्रति मैं प्रांप्रत शुरू क Keys मैं जब सबसे कि ज़ोडे जी सूनों जी अब ओलिए हम सुनतार है आप क्या करण है यह यह जिसदी है कि वहाँ थाना राम जनम भूम है कि एसोग द्वारा ऐसी खबरे या रही है उद्यासे कि जो दर्सनाथी आते हैं उनके थाना अध्यच के सद्चन में कुछ ऐसे सिपाही या पुरिसकर्मी है जो दर्सनाथियों से पैसा वसूलते हैं और जो वहाँ पुरोहित हैं बंडित दो उनको भी मार के भगाते हैं अगर वो दर्सन कराने भी दे आते हैं तो उनको भी डाकना मालना उनका उत्वीडर करना इसके तरित एक महिला पत्रकार वहाँ है करने गई उसके साथ भी मार पीड की गई और आफ तक थाना अधेश पर कोई कारवाई नहीं तो ऐसी छोटी-छोटी घटनाएं भी कहीं कहीं भारती जन्ता पार्टी के सबक का कारण बनी हैं इसके अधित मैंने कई बार कहा ये बीजेपी के मंत्रियों का सांसदों का देखा और उसका बिरोष किया मैं माना हूं कि प्रतिक्रिया कट्वंदर ने किया इतना इसको फाज़ा मिला तेकि जो बीजेपी से नावाज लोग से अधित कि अधित कि लोग इस वहां आति वहार्टी इनता पार्टी को घराने का काम किये हैं जिस सब्सक्तित कि कारण प प्रतिक्रिया ले लेते राजीव जी कुछ रहे थे लेकिन हम उनकी बात ने सुन पाई राजीव जी क्या यही सब कारण है कि हार का मूँ देखना पड़ा आयोद्दय में बीजेपी को क्योंकि जिस तरीके से चोटी चोटी बातें हुए जैसे इन्होंने अभी जिक्र किया क कि मामले की सुनवाई नहीं हुई महिला पत्रकार से जिस तरीके से मार पीट की गई है और दलितों को दर्शन कराने ले जाते तो उन पर डंडे डंडों से पीटा जाता है भगा दिया जाता है तो क्योंकि जो वोट था वोट का भी देखें तो इसमें यहीं कहा जा रहा है कि कहीं न कहीं दलितों पिच्डों का वोट जो है वो नहीं ले पाई है बीजेपी तो क्या यहीं सब कारण रहे हैं क्योंकि फोकस पूरा था राम मंदिर को ले करके 400 पार के नारे लगा हैं क्या प्रान प्रतिष्ठा कर देना उस पे भी सवाल उठाए गया थे कि मंदिर क्योंकि अधिकतर जगहों पे दलितों वोट है वो हमारे खिलाब ट्रांसफर हुए जो विपक्षन ने या रहम का जाल पहलाया कि हम समिधार में बतलाव करने जा रहा हैं और मुझे लगठा है कि इसकी सुरुआत ही सायर अधिया से हुई भिना पाइटी घमंडी पाइटी नहीं है वह लोड के फिर आती इसके करता दिन और रात काम करते, soliman नहीं राते, नसेे कर दो के चूर में नई रहते हैं गुमान में मरत हैं हम जीछ दिन चुनाओ बीक्ता है उसके अगले ह drinking चुनाओं की तैयारियों में जूड़ जाते हैं मुझे शुण जाते हैं हमारे लिए निश्चीत रूप से कितमें निश्चीत रूप yep इसे छेड़ देवे नाजी से हमाई साथ कॉंग्रेस के प्रवक्ता भी जुड़ चुके देवे नाजी क्या प्रतिक्रिया है आपके क्योंकि यूपी की बात कर रहे थे यूपी की सीटों पर फोकस था और जिस तरीके से सपा ने अपना परचम लहराया है यहां पर इंडिया लाइंस की ब जी मेडम इसे ब्यक्ति पार्टी गंता पार्टी ऐसी लालिची पार्टी है जो भगवान का नहीं हुई वो जनता की पहली बार दूसरी बार आप बोल रही थी कि भार्टी गंता पार्टी अज्या सक्योंकि बाता भार्टी यहार है वाँ भार्टी यहां नहीं हमने राम का मंदिर बनवाया तो बात हारने के यह भी लगए दूसरी बात इमें फाइस तो दुकान टूटी है असी घंड टूटे हैं तस तीस मंदी टूटी हैं दस मजजी टूटी हैं इक भार भी किसी को उचित मौज़ा नहीं दिया है और उचित मौज़ा नहीं देने कि ताथ उन पूरी गुजरात ल करते हैं बात रह गई आप करते हैं कि law and order का समानने की बेवसा पुलिस की हो जब मोंगे ने पैसा लिया कि आता है कि कोई भी हमारी बीपक्ष की सरकार सपा हो अंग्रेस हो कोई भी ऐसा मजूद परिस्टित आती है तो सरकार नहीं मानती है आपको पता होगा कि 20 लाग की जमी हम लोगों को नहीं है आप हा रहे हैं बहुत बुरे तरिके साफ लोग आ रहे हैं और आपको पता हो कि बात बता दूमें मजे की बात यह इनी का एक मौजूदा प्लान था अनी का एक मौजूदा प्लान था आत्म निरभर का यह खुद आत्म निरभर हो गए हैं पैसाखी क हो गय तो इसे लोगों निती रानवा लोकों भगता पहले ही इस बार मोद्दीलवान नहीं हैं करक्टा मेहनत करें तो बात तो बिल्कुल तो रह बर कोई भी क्षिर नहीं है औरने डाल मंत्री जो कि प्रदानमंत्री नहीं है वो और उनका तो कोई नाम हो निसान नहीं है प्रदानमंत्री को दूर दूर तर लेकर भाष्टा के नजर में तो हमारे नेता ने चार लाग वोड़ सिकता है और मौजुदा परिस्थिती में प्रदानमंत्री डेल लाग वोड़ सिकते हैं जन तो कहीं नहीं आप लोगों ने पूरे तरीकर से होटा ला किया है चंडी गड़ जैसे मसलों पर आप लोगों ने देखा होगा यह मनीश तीवारी जो हमारे सांसद है उनको इन लोगों ने दुबारा रिकाउंटिंग कर आया तब जाकर के वो 35 वोट सेगी तो भारती कंदा पार्टी अपने तरीके काम्याब नहीं हो पाई है इवीम की बात रगए तो इवीम पे निश्पक्ष अभी भी हम नहीं है और पहले भी नहीं थे क्योंकि आप लोगों ने धादली बहुत अक्षे लेबल से किया था हाँ यह इस बार आप उतना सफल नहीं हो पाई है जित रहांको ले करके आयो तो इन्हों ने अपने गदा से जुम जी ने इनको बाहर बेश दीआ यहीं उप जा li ा करते हैं दो तो जाती की बाद नहीं है पूरा करते हैं पैसाकी की वह को scope चेते पोनी है और सहाव था हता जिर जवाब सुन लीट है जवाब देना चाह रहा है। एक मेट मैड़म, आप सिर्फ एक कपड़ा पंड के तीनो-तीनो प्रोग्राम अटेंड कर रहा है। पहले तीस-तीस कपड़े बदल लेगाते थे। अब एक ही कपड़े पे प्रोग्राम कर रहा है। तो इसी को बोलते है, मोधी सरकार की करारी हार है, और अपकी बार कांग्रेज चाहर है। जी देवेण जी ठीक है, देवें जी, राजीव जवाब देना चाह रहे है। जी राजीव जी बनियों, जी जानकार है जहां ये बात करते हैं रही बात याहूल जान जी के 4 लाक वोटों की अरे स्रीमान जी ध्यान रखें अमीत ते 6 लाक वोटों जीते हैं इन दौर में हमारे प्रत्यासी सारे 11 लग आपके प्रत्यासी तो जमानत भी नहीं बचा पाए रही बात अप मतुरा कासी की बात करते हैं स्रीमान जी एक कचिए जयार रखिएगा कि भारतिये जल्टा पार्टी घमंड में चूर में 25 परसेंट के स्ट्राइक के साथ बेसरमों की तरह यह नहीं कहती है कि हमारी करारी हुए हम स्विकार करते हैं कि हमारी गलतिया हुई है हम से गलतिया हुई है हम सीख र आप हमारे गड़बंधन पर डोरे डालने लगे आपके अपने गड़बंधन मंता पनर्जिती मीटिंग में सामील नहीं हो रही है इस्थितिया यह आ रहे हैं कि बठाकर अपने परत्मिदी को बेजने के बाद कौन कहा जा रहे हैं अभी देखते जाएए तमासा देखते जाएए आप लोग तो सोच रहे थे कि चलो नितिस बाबु आजाएंगे चंदर बाबु नाइडू आजाएंगे लेकि यह मोदी की गैरेंटी है यह घमंडिया गैरेंटी नहीं है जो दसद बारा पचीश दूलों का बारात लेके आप चले थे अभी दूलात है नहीं हुआ खरगे है राहूल है अखिलेस है कौने किसी को नहीं पता है लेकिन एक बात यान रखेगा कभी भी साहट परसेंट का स्ट्राइप जो होता है वो 35 परसेंट से लगबट दूले के बराबर होता है गरित की जनकारी रखिये देविन अत्तिवारी जी और रही बाफ सलेमपू और बात कर रहे हैं कहीं भी आजकर तो ग्राम परधान के चुनाव में अपतिया होती है और ऐसी परिष्थितियां बंतियगरी काउंटिंग हो जाया करती है आपको साहिद ये लोग तंत्र में रूची नहीं है आप सिर सम्मिधान का किताब लेके मीटिंग करने बैठते है लोगों को दिखाने बैठते हैं सम्मिधान की कितनी ज्यान है साहिद आपको नहीं पता होगा लेकिन एक रात ये भी सुन लीजिए कि जब ऐसे इस्तितियाई तो डीम ने निश्पत चुरूप से कहा कि हां सलेमपुर का प्रत्यासी आ रहा है और हमारे प्रत्यासी ने इम लाहिजाई या मेरी लाहिजाई ये कौन सी भासा का रूपयोग है एक आईया सदिकारी के साथ आप लोग अभी से घमंड मनाते हैं आपके 35 सीटे और आपकी 25 सीटे और आपकी 24 सीटे यहीं सावित करती है क्या आप इसी चीज के लिए अपने कारे करताओं को छूट दे र तरीखेश चाहिए अजए देवे जिस तरीके से थारा बेदा को आतों चाहएं और मैट दूसी अजबर अंवार सब्सक्राइब बटता को फैनल द hai तरूबह को ठाँव हमकरता प्रतिप्र सब्सक्राइबaut Turn मेडम आप सभी बैठे हुए पैनल पे सभी लोगों का मेरा नमस्कार और मैं एक शिकायद करूंगा मेडम कि अगर चार लोगों को बैठाती हो तो सबसे समान प्रश्न पूछा करिए पर तेईस मिनट निकल गया अब जब आपका डिस्कनेक्ट हुआ तब जैनुल अबतर जी यह जो कर दो इसकी है आप देवें जी बारबर जाब देने के लिए वो बार बारा हाथ दिखा रहे हैं लेकिन मैं आको मुणास मैं आपको मुझा हाँ यह रहा हुआए ज्वाब आप अपनी सावार तो पूछिए तब तो मैं बात रखों क्या उत्रप्रदेश की नतीजों की बात हो रही थी जैनूल जी और अभी आपने सुना कि वाकी के बैटे पैनलिस भी यही कह रहे हैं कि बीजेपी पहले 400 पार के नारे लगा रही थी और अब कहती है कि हम तो आत्म तो ये बड़े confidence में रहते थे सवाल आपको समझाया जैनूल जी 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 मैं ये बात बताना चाहता हूं मैदम आपके सम्मालिक नीज चैनल पे कि लोग तंत्र में जनता सर्व परी होती है हमारे चैनल पे इस पैनल पे बैटने वाले सारे दल के लोग अपनी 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 बात जो जैसे होता था वो इसा करते थे लंबी-लंबी बाते हुई एकजीट पोल भी जब आया उस दिन भी डिवेट में हम लो बैटे थे एकजीट पोल को भी मैंने नका रहा कि ये गोदी मीडिया है ये 400 पार का नारा देखा रहे हैं अभी हमारे भाई साहब आप भी पार नहीं कर पाए तो मदलब ये हवा हवाई बाते आप जो है ये जनता ने बता दिया कि देखिए हिंदुस्तान की जनता का लोग कंतर इसलिए दुनिया का सबसे बड़ा लोग तक कहा जाता है देर होती हैं 10 साल मन मोहन सिंग भी रहे इन्होंने साफ रोजगार नही दिया इसको जानता ने बहुत ताहे दिल से इसको दिल पे लिया और सोचा कि अगर हम इस पे अगर लोग तंतर में जो सबसे बड़ा हत्यार मत देने का जिकार है अगर हम नहीं इस पे चोट करेंगे हम नहीं अपनी आवाज उठाएंगे तो हिंदु मुस्लिम करने से आप का पेट और आपके बच्चे का भरीस नहीं बनने वाला है इसलिए उन्हों ने उत्तर परदेश जिस उत्तर परदेश के माध्यंत से दिल्ली की कुर्सी तै होती है मैडम उसी उत्तर परदेश में इनकी हैसियत को दो नंबर पे कर दिया सबसे बड़े दल के रूप में उत तीस सालों से लालकिस्टाडवानी जी जीस दो सदन से लेकर दो सदन से लोग सभाद से लेकर और आज तक चार सो पार तक का नारा देने वाले लोगों को अयोध्या के नो बार के विधायक हमारे अउधेश जी ने पताया वहां की जनता ने मैं अपनी बात नहीं कह रहा आप ग्राउंड रिपोर्ट देखिए आप तो इलेक्रानिक मीडियम से हैं मीडिया की हैं तमाम हमारे न्यू चैनल पर बैटने वाले हमारे साथी देखते हैं वहां पे पत्रकार महोदे जाते हैं और वहां के अस्थानी आदमी से पूछते हैं यहां बताईए कि राम लला का यहां पे प्राण पर्तिष्ठा हुआ मंदिर बना हवाई जहाज बना तमाम चीजे बनी लेकिन यहां पे क्यों हार गए तो वह अस्थानी लोग बताईए कि यह सब चीज बना लेकिन इसके पीछे अभी हमारे आप वाले पाट को मैं साथ ठोड़ता हूं उन्होंने भी बताया कि यहां पे जो है आपकी कितने मकाने तोड़ दी गई रामपत एक रास्ता बनाया गया था उसमें मकाने तूर गई मंदिर भी टूटे मजार भी टूटे मुआउजा भी उचित नहीं मिला तमाम लोगों को जो लोग बाहर से आए हुए हैं वहां के अस्थानी लोगों को रोजगार नहीं मिला मुंबई से 200 करोड रुपे लगा के होटल बना रहे हैं गुजरात से लोग आके वहां पे अपना तूरिस्ट बना रहे हैं पनारस में वही हाल है कि गंगा किनारे जो इस्टीमर और जितने भी पानी की जहाजे हैं वो सब के सब गुजराती लोगों का है तो इससे अस्था अपना रुटी के सवाल पे वोट दिया है और लोग तन्तर में किसी की भी सरकार हो सरकारे आती हैं और जाती है मेडम लिंसान को सरकार को भी सोचना चाहिए कि आपकी ताना साही इतिहास उठा के देख लिजिए चाहे हिटलर हो चाहे मुसलीनों हो कोई भी हो किसी की जो है हिटलर साही चला नहीं है जनता अपना जब धदा उठा लेती है तो ये एक तरफ कर देती है और वही हुआ इंदुस्तान में उत्तर परदेश में खास तोर से हमारे उत्तर परदेश की जनता को मैं धन्यबाद देना चाहता हूँ कि आपने जो है बहुत अच्छे तरीके सापने पईडान दिया रोजी रोटी के सम्मान पे आपने संविधान बदलने के मामले को लेकर आपने जो है रोजगार को लेकर आपने पेपर लिक को लेकर तमामें इसे मुद्दे को आपने अगनी भीर योजना आपने बना दिया सामको डिनर के समय जो है नितिस कुमार जी से पूछेंगे कोई बड़ा पील अब सरकार नहीं लापाएगी उनको अपने सरकार और 26 दलों को समझाने बुझाने में मामला खतम होगा और ये एक जो है पोलियों वाली सरकार बनेगी कब गिर जाएगी कब क्या होगा ये जो है जो सत्ता के नसे में ये लोग थे जो जानता के नव्ज को टटोल नहीं पाए ये चाहते क्या है इनकी मूल समस्या क्या है इस पे नचल के हिंदू मुस्लीम उच नीच तमाम तरह के मुद्दे को लाए और जानता ने अपने अच्छे समय पे उनको जबाब दिया है और ऐस जानता को मैं सलाम करता हूं कि आने वाली जो भी सरकारे हों जो अपने को जो है भग्मान मानने लगे उसको यहीं जानता जो है सबक सिखाती है और ताहे दिल से उत्तर प्रदेश तुमें आपके निव चैनल के मार्जम से मैं सलाम करता हूं लोग दंट जिंदाबाद प्रिया ले लेते हैं राजीव जिस से राजीव जी कुछ कहना चाह रहे थे जी तरीके से जंता में आक्रोश देखने को मिला और पहले तो घर तोड़े गए जो दुकाने तोड़ी गई है राजीव जी इसी का नतीजा देखने को मिला है क्योंकि मंदिर तो बन गया लेकि जो से पहले कहा जा रहा थे कि कारवाई की जा रही है और पेपर लिक से मामले को सग्यान में लिया जा रहा है लेकिन जंता कही ना कहीं पूरी तरीके से नाराज तो थी और कहीं ना कहीं ये नाराज की अब देखने को मिल गई राजीव जी अप्यावास जी परतना जी जी हम स्विकार करते हैं कहीं न कहीं गलतिया हुई है वरना जो जन्ता हमें दस साल से इतना स्ने करती थी हमारे प्रधान मंतरी के नाम पर वोट करती थी कहीं न कहीं गलतिया हम से हुई है लेकिन बड़े अश्चर की बात है कि यह कौन से मांसिक्ता है यह कौन सा गड़ीत है आपका गड़बंधन है वो फ्यवी पिक से भी आप मजबूत मानते हैं और जो हमारा गड़बंधन है उसका बैसा की बोल देते हैं आप चंदड़रबूनाए को विस्वसनीय नहीं है है। यह दोने विस्वसनीय नहीं है यहिए न जानते हुए लिए कि वहम अपर प्रण मंतरी बनने का नहीं कभी आप और देते हैं कभी काते हैं कि आप हमारे बड़े पुराने विश्वस नियसा ही होगी है। तो यह कौन सी गणी थे, कौन सी महम सिक्टा है, कौन सी रिविन और सीटी की टीगरी है, मेरे तो समझ से पड़े हैं, कि आप उसी गटबंध, अपने गटबंधन को, जिसमें रोज कभी उद्धा सामीन नहीं हो रहा है, कमधी बंधा बनर जी धंकी देती है, तभी अधिर चौधरी काते हैं कि यह बंगाल में है, खुली आरा जिकता है, और अर्विन के जिरिवाल जाते-जाते सब अक्सी दिखा के गए, लेकिन यहां जो चल रहा है, वो तो अलगी करीद चल रहा है, हम के गड़बंदन के साथ ही एक जूट नहीं है, गड़बंदन के मीटिंग में सामीनों ने समना करते हैं, हमारा गड़बंदन कमजोर होता है, गड़बंदन में मुंता बनर जी नहीं आती है मीटिंग में, हमारा एलाइंस को कमजोर बताए जाता है, पहले अपना घर दुर सब्सक्राइब कोई भी पसोपेस नहीं है और रहेंगे और हम पुना परदान मंतरी मनमोहन सिंग जी को ही देखना चाहते हैं तो फिर कौन से मान सिक्टा है नहीं समझ पा रहा हूं मैं लेकिन राजीव जी ये बात भी तो सच है ना कि जिस तरीके के नतीजे सामने आए हैं खासकर यूपी में जो बीजेपी का नतीजा सामने उसके बाद तो अब ये जो बैस साक्यों वाली बात की जारी ये तो कहीं ना कहीं सच है सहारा तो चाहिए ना आपको अपनी पार्टी चलाने के लिए आप अकेले तो नहीं चला पाएंगे राजीव जी जी गटबंधन जब होता है तो गटबंधन इसलिए होता है कि अगर कहीं हमारे नतीजे अपच्छा के इतना है प्रतिक्रिया क्या है वो कह रहे हैं कि इसलिए तो दल होते हैं लेकिन इससे पहले वो कहते हैं कि हम तो अकेले लड़ने तब दलों के नाम भी नहीं लिये जाते थे लिडिये लग्सांशंट जी आवाज सोगेव मेरे अब अधर बॉट पाएं गटेश को अवाज आहिए जीचा कि उन्हारे प्रतियासी के ऊपर 307 कमकास दर्ज कराकर के उन्हों को नहीं बैठा दिया और आपको बता दूड़ू कि इतिहास को ऐखly रही हैं कि धाई लग्स क आपको आप करते हैं कि तौ मताएसा को विए घ्रमासु हैं तौ में नहीं को श्र्म मुठा श्रकी último सब साने होपा went प्रतार मंंत्री नहीं है जिटे Constitets दिग्रry लिया वो और कुम पता नहीं है रडार देंöyle ho केरेनगेश्त के वाखनोगरने राजवारा को प्रतार राजवय्ड साथet सुन्हें के भालों आप supplement प्रभी राजवर को आप लोग ने कैसा साइड लाइन कर दिया आपको पता हो क्योंकि आप लोगों के साथ हम किया है जनता के साथ रोका किया है प्रवाक्ता की सुन लेगे इस गठबंदन का नतीपे रहा है इन उत्तर प्रवाक्ता की स्ट्राइक वाली को आपने लड़े हैं आपको पताना है इस हार से योगी योगी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आजिचनात बराबर पुलिस अधिकारों की मीटिंग ले रहे हैं आप लोग इलहावाद जैसे डिप्ति स्रीमान जी अचार संगीता खतम होने के बाद आपको साहिद नहीं पता होगा ये मुख्यमंत्री सभी अफसरों साथ मीटिंग करते हैं क्योंकि उसके पहले तुनावायों देखती है स्रीमान जी साहिद आपको पता नहीं है स्रीमान जी वही तो कर रहा हूँ आपने साहिए कि मीटिंग में आ तक नहीं रहे हैं और हमारे साथ ही मुख्यमंत्री से पढ़के आप भी आए हैं अरे आप पहले ममता पनरजी से बात कर लें आप पहले उद्व ठाकरे से बात कर लें इतिहात उठाकर देखिये इतिहात उठाकर देखिये इतिहात उठाकर देखिये इतिहात उठाकर देखिये आप बोलते हैं कि हम Sambigraphan में छेयर चाहर करते हैं रिलबना उंजणा गांदी ने सम जीरिक शाहर किया जोला बुकल होगना एक हरी जीरां को घाते हैं लिल्ष करूँयाot को ऑप निर्यंगे चेinki कम वर्याता Лाएत किरने कवा संधाइलrices थोड़ा लहजे में लेकर करिए ठीक है आप दोरों के बाद मैं फिर से आपके पास आती हूँ हम ऐसा सुनील जी भी है सुनील जी यह जो तू तू मैं में हो रही है नतीजे आ गया उसके बाद भी लेकिन इस पर अब क्या कह सकते है इस जो संकेत दिया जा रहा है जो बैसाक किया तो मंतर की बात की जा रही है सुनील जी इसे रतना जी मैं कारण के भाई से अपने कहना चाह रहा हूं कि धन्यवाद आप अखलेश जी को दीजिए अगर राहुल जी लाखों के मतोस जीते हैं तो आप अकेरी रखे देख रहेते हैं उत्तर प्रदेश में आप एक्या तब मैं कहूं इनके अध्यच से भारती जंत्रा पार्टी के अध्यच बुपें चोदरी जिसे अगर मिलने जाए मेरे सामने घटना में मिलने गया राहा बात के पतादिकारी थे उनको गेर के बाहर खड़ा कर दिया गया तो भी मेरी समय से पूरू में मिलने रहे हूं चु करते हैं उस पर भी रिस्पांस नहीं मिलता है जबकि योगी आधितिनाथ स्वास भाग को अर्बूर रुपिया बजब दे रहे हैं उसके बावजुद भी स्वास सेवाएं आपकी डैमेज नहीं है कोई भी स्वास परमीस पूछ लीजे वो भी परिशान है और जो विशार इनेटर पेसे मर जाते हैं तब भी पैसा उसूर रहे हैं आप देखिए कि 10 साल पहले हास्पिटल एक था छोटा सथा दस सालों में कितना बड़ा हो गया ना आईटी ध्यान देती है पैसा कहा से आ रहा है उसी जंतक पैसा है जंता इंग पान सालों में भारती जंता अधिया अगर्पंधन 35 सीटों तक उत्रप्रश्व पाएगा और जो असी बात कर रहे हैं असी तोड़ दिये साथ पार हो जाए बड़ी बात है आपके वहां मेरा वीडियो पड़ा होगा हम लोग छोटे पत्रकार सभी जिगे रहते हैं आकलन करते हैं कि सच्छाई क्या है लोग कितना परिशान है जो अधिया की बात हमारे मित्र कर रहे हैं कि मंदूर रास्ते तोड़ दिये गए मंदिर तोड़ दिये मशी तोड़ दिये मैं मानता हूं चलिए कितने लोग मंदिर मशी तोड़े गए तमस्या इस वाक कि नहीं है ऐसे कई बगतर भाती जंता पार मैं तो लोग उपीज बैठता हूं उन्हों कहार एक फोटो साल अच्छा है वो भी मेरा कतब हो जाएगा तीसरी बात जो मैंने बहुत अच्छी तरह देखी राजी जी माने न माने भारती जनता पार्टी के जो सिपाही थे मैं वफादा सिपाही उचाचा करूंगा वे एक द ऊपी देखिये भारती जनता पाठी में पांच साथ साल बैठ रहा हूं वब जीर जनता पार्टी किनारा करना सुरू कर देंगे निश्चीत रूप से उसका कहिंद एक खामयजा भोगतना पड़ेगा इसके बाद मैं आ रहा हूं ब्रूरोकेट्स उपर रतना जी आप ने भी देखा जनता से जुड़े चारी विभाग में मानता हूं चिचाई भाग, करशी भाग, स्वास्त भाग, लोग निर्मार भाग इन चार भागों में अगर आप आखलन कर लिए करसी भाग में वही मंत्री पांट सालों पुरा रहे पांट साल हम वही कर दिये मैं फिर कहना चाहूंगा कि APC मनोसी मनोसी के बाद 36 विभाग मैं बार बार कहता हूँ एक IAS 36 विभाग कितने कितना समझ दे पाएगा विकास कारों का पिर भी मुखमंत्री चुप है तो चुप रहें अगर आप चुप रहेंगे तो 27 मैं फिर बैठा कह रहा हूँ कि आप पार्टी का कोई नाम लेने आ उत्तर प्रश्म नहीं होगा और यही इंडिया का पंधर को उत्तर प्रश्म फाइदा मिला है कि इनना चाहते हुए भी होकर जाके समाजवादी पार्टी को ओड़ दिये हैं क्योंकि अकले सी देखे उतना प्रशार नहीं कर पाए इतना हमारे नर्मोदी जी और योगी जी ने प्रशार किया है कि इनके सारे नेता नुचार छोड़ करके पॉब्लिक से मिलना पसंद महीं है मैं आप डावेट साथ का आज मैंने खबर पड़ी है कि दिरेश शर्मा जी को और जितिन प्रशार जी को मंत्री बनाया जा रहा है मैं दिरेश शर्मा जी के बड़ा निवेदंस कहना चाह रहा हूँ कि ज़रा ब्रामार मुखी चेहरा है घर पर जाए कितने ब्रामारों की मदद किया कितने ब्राम्मों की सेवा किया है इसका आकलन बेजेपी नहीं कर रहे हैं मैं जिदिन प्रसास्थ बारें जो कहूँगा मेरा उनसे को लेना देना भी नहीं हमारे छेतर से काफी दूर कें लगिंपुर कें वो उनकी एक छबी उनकी पिता जी चबी वैसे रही वैसे उनकी प्रतिक्रिया लेते जैनल जी कहीं न कहीं यहीं बड़ी हार रही है क्योंकि जंता से इन्हों ने दूरी बना ली थी सारा फोकस राममंदरी के निर्वार पर प्रतिष्णा पर लगा दिया और इस साल के शुरॉात से ही राम मंदरी को लेकर जिस्तरी के प्रचार प्रसार किये गए क्योंकि कहीं न कहीं यह पता था कि चुनाव आने वाले हैं कि जिस तरीके से भाजपा ने प्रचार प्रसार किया वैसा किसी और पार्टी ने नहीं कि एंडिया लाइंस की बात करें लेकिन कम से कम उन्होंने जनता से जाकर मुलकात की अमीरी गरीवी के फासले को समझा समझाया तो क्या यही कारण है कि फिर से जनता का जो सपोर्ट रहा है वो मिला है समाजवादी पार्टी को जैनुल जी जी सबसे बड़ी बात जैसे हमारे विपक्ष के यानि भारती जनता पार्टी की लोगों ने भी शिवकार किया है जो आप प्रिंट मीडिया में भी पढ़ने को मिल रहा है इलेक्रानिक मीडिया में भी देखने को मिल रहा है कि उन्होंने ज्यानता से अपनी दूरी बना लिये थे दूसरी चीज उन्होंने अपनी जो भी उन्होंने काम किया वो चुकि मैंने पहले भी डिवेट में कहता था कि धरातल पर दिखाई नहीं देता है इन्हों ने अपनी सफाई हमने इनके एक नेता बोलते हैं कि आरचल हम खतम कर देंगे एक नेता बोलते हैं कि हम जो है आरचल किसी भी हाल में खतम नहीं होने देंगे यह जो confusion वाला जो म कर भांद हो गई है आप जो है एक डेस बनाते थे गय Tiger अज आप gegensapagor के सब्थिखा दिया था पीछे वाले जीफ पर और से सिंगल आप 5 सो माइन वनली सो माइन यूपी में माननी आदित नादी और केंद्रे में वो सिंगल माइन के तौर पे लोग काम कर रहे थे इसको यहां हमारे भारती जन्ता पार्टी के भी कारे करता अंदर से वो बात कहें या न कहें हम लोग भी कारे करता हैं बात समझते हैं एक तो बाराबंग की माननी बीधायक जी ने जो आरती जनता पाइटी के उनका प्रिंट मीडिया में मैंने अख़बार में पढ़ा है कि उन्होंने काया कि हम लोग क्या हैं हम बीधायक हैं और एक मोटर साइकल भी नहीं छपड़वा पा रहे हैं तो क्या मतलब है बीधायक का भई एक समझवादी पार्टी का कारेकरता एक मोटर साइकल छपड़वा लेता है कौन से छपड़वा लेता है कर लेता है जिसकी भी सरकार होती है लेकिन जब यह बिधायक अगर यह कहें कि हम एक मोटर साइकल भी नहीं छोड़वा पाते हैं मेरा सम्मान कोई नहीं रह जाता है सरकार में तो मुझे लगता है कि जनता और कारेकरता का जब सम्मान नहीं रहेगा तो वह बहुत जल्दी वह काम नहीं करता है कोई भी आदमी क अगर उसका सम्मान नहीं करेंगे उसको मदद नहीं करेंगे उसके बात पे काम नहीं करेंगे तो आपका बद्वा मजदूर नहीं है जो 400 रुपया पर भी काम कर रहा है न उसको भी वह पैसा देकर काम कराया जाता है अगर उसको भी अगर आपका सम्मान नहीं करेंगे तो कर देगा तो राजनीत में तो बिना पैसे का अपने पास से लगा के घुमिये और सम्मान भी न मिले तो इसलिए भारती जन्ता पार्टी के करता हूं कि सबसे पहली बात कि उनका भी सम्मान नहीं हुआ उनकी भी बात नहीं सुनी गई उनको जहां पे जिस लाइक मंत्री को को कोई वो पावर नहीं काने के लिए हूटर बढ़ा के जाए लेकिन एक काम उनों ने करा नहीं पाया दूसरी चीज हमने जो है बेसिक चीज का मुद्दा उठाया और वो बेसिक चीज मैटम कई बारे में बात बताया हूं कि आज के डेट में हमने खेंदर सरकार हमारी इंड सिरियस लिया कहा कि यहां रोजगार मिलेगा इसके अलावा हमने कहा कि जो रोजगार सिविल सर्विसे तमाम इलहाबाद आपके लगनव आपके जो है दिल्ली में जो तैयारी कर रहे हैं आईस की PCS की आरो की आरो की लोवर सब इनेट की सिपाही की जिस भी उस परिच्छा कोई ये लोग परिच्छा कराते हैं और सिपाही भरती हो तमाम तरह की आप देखे हैं कि पेपर लिग हो गया वो बच्चे परेशान उनके गार्धियन भी परेशान इन सब चीजों को हमने कहा कि अगर हमारी सरकार आती है तो हम ऐसा एक कानून बनाएंगे जो आप बताए देल हैं तो निवेधन करता हूँ मैं बड़ा समान करता हूं वाधितना जी से कि अगे लोग ने कहते थे कि मुछल जब चला जेते हैं अरे भाइश जीं लोगों ने पेपर लीग किया था उनको घरों के उपर भी जो है अधिकारियों के उपर उनके जो भी लोग है उनके लोगों नहीं किया सिर्फ हावाई सपना दिखाया जैसे पिछले चुनाओं में 15 लाक देंगे उन्होंने हमने लाएंगे नोट बंदी करेंगे भरस्टाचार खतम होगा नहीं कुछ हुआ नहीं मैडम आप ची तरह जानती है ना 15 लाक रोपिया आया ना नोट बंदी से भरस महिलाएं हैं उनको अगर हमारी सरकार बनती है तो हम जो है 8500 रोपे के इसाथ से 1 लाक सलाना देंगे जनता ने महिलाओं ने तमाम लोगों ने इवाँ से हमने रोजगार की बात किया हमने तमाम तरह के जो लोकल एरिया थे जैसे दिवरिया जिला है वहाँ पर हमने कहा कि जो है कभी चिनी का कटोरा का इलाका कहाजाता है वारि भाठ पर हमारे दिवरिया सलेंपूर विधान लोकसभा का एक चत्र है हल्दी का उतपादन होता है हमने काये कि यह अगर हमारी सरकार बनती है तो हल्दी से जो हम पाहर के जो कमपनी वाले दिल्ली और बंबई में ले जाके आपका जो है गोल्डी माशाला बनाते हैं गोल्डी हर्दी बनाते हैं यह तमानी इस्टिवियर बने आप लगाएंगे आस्थानी लोगों को रोजगार मिलेगा हमारा देश तरक्की करेगा सब के हाथ में रोजी रोटी और आने वाला दिनों में भारती जन्ता पार्टी अगर इसी रंगती से चलेंगी अपने कफनी और करनी में अंतर नहीं रख्यागी तो 2027 में अभी हमारे समिक्षक साब बता रहे थे कि कोई नाम लेने वाला नहीं रह जाएगा तो इसलिए 2027 में आपका समाजवादी पार जैनुल जी धो ट्माभी है और तरीके से राजिव जहाब देना चाहे है लेकिन जरू का कैना है कि आपने जो बेसिक व्याइट थे से जनता का ध्यान फटा दिया जटा गइंबब कोई काम नहीं हुए और मुछेफले वाहा की दैवी करॉल वोट उनको दे दिये जाएंगे सबसे बड़ा मुद्दा तो राम मंदिर का ही रहा है पूरे चुनाव भर में राम मंदिर राम मंदिर प्राद प्रत्रिष्टा भगवान राम जैश्री राम के नारे ही लगाए गए हैं तो जाहिसी बात है जब इस छेत्र में ही जहां इतना फोकस रहा है इस चेत्र में इस तरीके की हार जब मिल चुकी है तो सवाल तो उठेंगे ना राजीव जी जी तत्ला जी मैं पहला तुम्हें निवेदन करोगा यह डिबेट हो रहा है कोई चुनावी जंसवा नहीं हो रही है कम सब्दों में अपनी बाते कहिए इंपक्ट सब्सक्राइब कोई बताना चाहूंगा बेसिक चीजों की बात होती है हम मुक्त सिजागी की युजना लाते हैं सवभागी युजना के अंतरगत हम कंदरों पे बिजली और कनेक्शन देते हैं कि अब तेवारों में कि शानों के लिए शम्मा निधी देते हैं त्रात्मिक सिछा के लिए काया कल्प नाम का युजना आया जहां प्रदेश भर में पूरे तरह से जो जेड़ सेड़ हो चुके थे प्रात्मिक भी तैल है उनको हमने बनवाया उसके बाद पुर्धान मंत्री आवास युजना के अंतरगत साइधी या कोई ऐसा जगा होगा रत्मा जी जहां जुगी जुपढ़िया देखने को मिलती है हमने पक्के मकान दिये रत्मा जी बात बिल्कुल भी बेसिक चीजों की नहीं है गलतिया है हमारे नेता भी गलत हो सकते है इस व हुआ है कि संभिधान बदलने के नाम पे बहुत बड़ा प्रहम पर लाया गया और उसके बचाओं में लोगों को लगा ऐसा लगा कि स्रीमां जी स्रीमां जी मैंने बोला नहीं था इस बादिया आपने घरत जाया है बड़ी आपने ख़त आपने ख़त जाया है वह आपने कि कर दो तुम मुझे समझ में आरा बोल कौन रहा है आप लोग एक साथ ही शुरू हो जाते हैं जब एक एकप मुँका दिया गया है तो अब अब कर दो को दिया है जब जा एक मूग हो ज़्या नहीं नहीं आता बोल को होता है इन्डीय किताब से पjulat एक मिन, एक मिन, गॉराजीव से पैराइए ने मोगा.. ऐक में एक मिन.. भी वाजीव आपने प्रवेसर वीम, बेल काशक की होे हैं। तो राजीव जी दो मिनिट पर खतम करें कोई कि आपी ने बोले था कम शब्दों में बात को रखिए ताकि समझ में आई इंपक्त पड़ें तो एंपक्त बाते पर देवें जी अबात की पानलिस ने हमारी गुजारिशे कि प्लीज इंटरफेर ना करें उनकी बात को दीजे दो दो मिनिट की बात है राजीर जी अपने बात पूरी कर लें फिर देवें जी आपके पास आते हैं जिनके सरकारों में तिरपन बार और खुल सोला बार समझ में संसोधन हुआ वो लोग आज मंच पे जब चड़के काते हैं कि आज समझ में खत्रे में जो दलित की बेटी आज की आज का उचका उचका आपको सम्माण नहीं करना चाहिए था आज भारती जन्ता पाइटी का करता है उसकी जढबचाने के लिए जाता है अन्यता उसके साथ प्या किया हुआ होता इस स्वार ही जानते हैं प्रदेश को जोगे तो फिर साफ हो जाओगे नरेन मोदी जी ने जो काम किये छोटे-छोटे अकबारों को जीना मोताज हो गया है यह भी हार का एक कारण है मैंने सुना कि सब्सक्रा तारीक को लग यहों मद्यम समाचार पत्रों के नेता दिल्ली में जा रहे हैं धरना प्रतसन करने के लिए पास आपने कैसिर कर दिया तो यह छोटे-छोटे चीज़ को अची समझ रहे थे रधना जी यह भी हार का एक कारण है एक अकबार से पत्चीज गों परिवार सकता है उस अकबार को आपने इतना घेर दिया कि छोटे-छोटे अकबार वाले जिनके लिए तुरगी इंद्रा जी ने बोस्ता की थे बीए-पी घठन किया था इलब मजब समाचार पत्र इस देश में यहां चलेंगे और यहां को विग्यापन मिलेगा दूर नरेन मोरी जी ने जी एसटी लाद दिया चोटे-चोटे-चोटे-चोटे अकबारों वोपर यह कितना बड़ा गंभीर मामला है और यह कही कही खनाजा अगर इस गटवंधन ने भी धिहान नहीं दिया तो आगामी चुनाओं में फिर कर आओं कि अभी तो इतनी सिती खराब हो इससे बुरी सिती खराब हो जाएगे तरांजी तो बहुत परे मुझे-चोटे-चोटे-चोटे इंपर सब्सक्राव क्यामें देती है ठीक है देवेन जी आप अपनी बात भी दो मिनट पर खत्म करिया जी अभी प्रवक्ता पार्टी का प्रवक्ता मुझा रहते है दलिस की बात आप वहां पे आपके देशा होगा जब आपको ने दिखा होगा सब्सक्राइब केंडर से लेके उत्रप्रेस रहे लेकिन कितना किसने किया है जंदा भाखो भी जानती है अपको बता दू मैं कि 14 जून को नीट करियर्ट आने वाला था आप लोगोंने चार जून को नीट करियर्ट आया आपको बताना चूंगा मैं यह पात एक ही सेंटर से एक ही सेंटर से ऐसा इतियास में पॉले कभी नहीं हुआ है नीट का पेपर जो है जो एक इंसी ने कराया हुआ है वो भी आप लोगों ने बक्चों को साथ पूरी जिंद्गी को आप लोगों अंदगार रखा है हम लोगों ने तमाम लड़कों ने आप लिए लीक हुआ है देवेंजी आपकी आवाज हम तक नहीं पहुच पा रही है रधना जी बीरेंजी कह रहे हैं इस बास कही तक मैं तो ऐसे चाचाएं समाद में हो लही है और जो बच्चे उन्हों याम दिया या वो भी कह रहे हैं अब सट्षाई क्या सरकात ने सरकारे से जांज कराए पर देश कराएं या मैं जान जानों कि आप कितना भातवा के जब्रीट हैं यह सबसे खरार सबसे उत्रप्रदेश की रहे हैं और उस पर आग कोई इस पर ध्यान नहीं दे रहा है यहां तक मानी सुप्रीम परते एक जिलो में मेडिकल कालेज अस्थापना का जो हमारा जाते हैं वो तेरे तेरे पुरा होता जा रहा है यह जो पूरी जा रहे हैं जो ब्यूरोकेट्स बैटे हुए जो परदा लगा के सेरफ गोंते हैं कि मेरा कोई चेहा नहीं देख पाए अज चुनाव लगने जाते हैं इसलिए हार जाते हैं कि दिने भी उरोकेट्स बार हा रहे हैं देखा आपने कि दिने जाते हैं जाते हैं कि यह जोगी जी को मरें उसे निवाच का और इसे वह जोगी जाते हैं सब्सक्राइब नहीं आगए आप उत्रवेज में यह भगवान का राम करपा है कि हमसे आदों को भी मोका देते हैं अधिक्ति कभी बढ़ा नहीं हुआ है बताया तो सिरा सिंग चौहान के जगा पर महान यादों को तरजीह दी जाती है तो हम अपनी खर्दियों से सीखना जाते हैं लिए मानता है बन पत्रकार होगी कहीं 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 टिक्टों के लिए वटवारे में माना जा सकता है कि हमसे गलतियां हुई है हम उसका भी सुधार करें जनता के बीच में अगर जो में हमारी सिकायते हैं हम बैट के आफ मन्थन करेंगे हम जनता से भी पूछें कि या कि गलतियां हुई है जहां पर उनको लगता है कि ध्यान नहीं दिया गया है इस उनाव में तो उसमें आत्मन्थन करेंगे वह देखेंगे कि जो छोटी- इसको ध्यान में रखा जाएगा और इस तरीके की हावावाई बाते करने से बचेंगे कि जनता का जो रिजल्ट था जो जनता ने परिडाम दिया है खासकर आयोध्या में उससे अब एक तरीके से यह सबक जो है कही ना कहीं लगता है बीजेपी ने सीख लिया है अभी तो कह रहे हैं आने वाले वक्त में क्या कहेंगे अभी तो कुछ कह भी नहीं सकते लेकिन फिलाल के लिए उनका यह कहना है कि उन्होंने आप मन्थन कर लिया है तो बता दे कि जिस तरीके से आयोध्या में यहार हुई है इसके कई कारण बताया जा रहा कि सारा फोकस राम मंदि तक नहीं दिया गया लोग काफी नारास थे उस वक्त तो कुछ नहीं कहा किसी ने लेकिन जब परइडाम सामने आए वोट में जब वोट देने गई जनता तो उन्होंने दिखा दिया कि असली खेल कौन कर सकता है तो यहाँ पर यह भी कहा गया कि अखलेश्यादों जो है व संतुष्ट नहीं थे कई तरीके की तस्वीरें भी सामने आए थी हमने आपको दिखाए थी और आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके का हाल रहा है बीज़ेपी का लेकिन अभी भी सत्रा राज्यों में भाश्पा सत्ता में हैं लोग सावा चुनाओ अरूर और उडिशा में विधान सावा चुनाओ के बाद अब तीन राज्यों की विधान सावा चुनाओ भी होंगे इन में हर्याना महराश्ट और जार्खन शामिर है और अभी हर्याना और रांचर प्रदेश सिक्किम महराश्ट उडिशा में भाश्पा की सरकार है आनप्रदेश को भी बैठक में NDA के 21 नेताओं ने एक पत्र पर हस्ताक्षर करके मोदी को अपना नेता स्विकार किया जिसे नरेंद मोदी के एक बर फिर से परधानमंध्री बनने का रास्ता अब साफ हो गया है बैठक में सभी नेताओं ने प्रधानमंत्री मोदी को पिछले दस सालों में उनके कारकाल और देश में विकासकारियों के लिए उन्हें बधाई भी दी है हलांकि आपको बता दे कि 8 जून को ये शपत ग्रहर का कारकाम होने वारा था जहां ये कयास रगाया जा रहे थे कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी शपत ले सकते है लेकिन अब ये डेट जो है 9 जून की बताई जा रही है हलांकि इस पर हमारी नज़त रहेगी फिलाल मुद्दे की चर्चा में बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे है केकेडी निउस